नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। प्यार तूने ये क्या किया, सबसे रुसवा किया। ये बोल तो महज एक गाने की बोल है, लेकिन ये बोल Bihar में सच साबित होते दिख रहा है। बता दें कि पूरा मामला Bihar के सिवान जिले का है, जहां प्यार में सा-, श्रवण साहिल बन जाता है। पैंट शर्ट छोड़कर मौलवी का वेशभूषा अपना लेता है। इतना ही नहीं, सात महीने से अपने घर से लापता हो गया। अब माँ रोते बिलखते लोगों के सामने आ रही है, पुलिस के सामने जा रही है, गुहार लगा रही है कि मेरे बेटे को कहीं से भी ढूंढ कर लाइए। आखिर प्यार में ये, अ, श्रवण साहिल क्यों बन गया? प्यार में ऐसा उसने रास्ता क्यों अपना लिया? क्यों उसने शर्ट पैंट को त्याग कर मौलवी का वेशभूषा अपना लिया? अब माँ रोते बिलखते क्या कुछ कह रही है, पूरा मामला क्या है, आइए जानते हैं। Bihar के सिवान जिले के मैरवा प्रखंड स्थित नई बस्ती मिस्करही गांव में किराए पर रहने वाला श्रवण प्यार में साहिल बन गया है। अब वह जींस-पैंट नहीं बल्कि मौलवी की तरह वेशभूषा में रहता है। परिवार वाले बेटे के मंतारण का आरोप लगा रहे हैं। युवक के परिवार ने बताया कि उनका बेटा 25 दिसंबर 2022 से ही लापता है। काफी खोजबीन के बाद भी कुछ पता नहीं चला तो युवक की मां नैना देवी ने मैरवा थाने में 17 जुलाई को बेटे के अपहरण की प्राथमिकी दर्ज कराई। मां ने पड़ोस में रहने वाली मां बेटी पर बेटे का अपहरण आरोप है कि पड़ोसी मुस्लिम युवती ने युवक को प्रेम जाल में फंसाकर उसका धर्मांतरण कराया है। पु-, पुलिस मामले की जांच भी कर रही थी। इसी बीच युवक ने एक Video जारी कर सबको हैरान कर दिया है। Video में युवक ने मौलवी की वेशभूषा में इस्लाम धर्मावलंबी बताया और कहा कि वह सुरक्षित है। युवक ने कहा कि उसका किसी ने अपहरण नहीं किया है, उसे अपने परिवार के किसी सदस्य या किसी भी लड़की से कोई लेना देना नहीं है। इधर मां अड़ी है कि उसके बेटे को पहला बहला फुसला कर मंत्रांतरित किया गया है और उन लोगों ने बेटे को किसी अज्ञात जगह पर छिपा रखा है। बेटे की सकुशल वापसी की गुहार लगाने के लिए श्रवण की मां मंगलवार को यानी बीते दिनों एसपी शैलेश कुमार सिन्हा से मिलने पहुंची, लेकिन मुलाकात नहीं हो सकी। निराश होकर वह घर लौट गई। तो देखिए, कहते हैं प्रेम में या प्यार में, इश्क में, मोहब्बत में लोग कुछ भी कर गुजरते हैं, कुछ भी कर देते हैं, कहाँ से कहाँ चले जाते हैं। ना घर बार उन्हें दिखता है, ना अपना परिवार दिखता है, ना अपना जो है दोस्त या सगे संबंधी दिखते हैं। अगर कोई दिखता है तो वो उनका प्रेमी होता है। ऐसा ही कुछ मामला सिवान जिले से निकलकर सामने आया, जहां श्रवण प्यार में साहिल बन गया और अपना धर्मांतरण करवा लिया। अब माँ रो रही है, बिलख रही है, थाने थाने पहुंचकर पुलिस के सामने गुहार लगा रही है कि मेरे बेटे को वापस लौटा दीजिए। फिलहाल तो इस खबर में बस इतना ही और भी वीडियोस और अपडेट्स के लिए आप देखते रहें।